हम लोग अभी ज्योग्राफी का natural vegetation and Wildlife बारे में पढ़ेंगे। तो ये सारे वहाँ के झाड़ सब है। ये मकाऊ, ये क्या है, एनाकोंडा, ये लेपर्ड, ये कोंडोर, ये एक बच गया है, इसका देखता हूँ, और ये कैक्टस। तो इसमें वही बोला नाम दो, तो ये सब कहाँ कहाँ का है, तो कोई Brazil का है, ये सब के सब Brazil के एनिमल यानी Wildlife और झाड़ सब का नाम है। तो यहाँ से पढ़ते हैं कि ये डिपेंड करता है vegetation, वनस्पति जो है ये निर्भर करता है कितना वहाँ बारिश होता है और वहाँ कितनी गर्मी है, और जैसा वहाँ जंगल झाड़ रहता है वैसा ही जंगली जीव भी पाया जाता है। नॉर्थ से साउथ जब Brazil में जाते हैं, नॉर्थ से साउथ, तो बारिश की मात्रा में रेन में कमी रहता है, तो उस पर डिपेंड करता है। In Brazil rainfall varies due to physiography, अलग-अलग फिजियोग्राफी है उसका। In most parts of equatorial region it rain throughout the year, सालों भर उसके इक्वेटोरियल रीजन में जो Brazil का ऊपर तरफ है तो वो इक्वेटोरियल है, विषुवतीय प्रदेश है। As one moves away from the equator the number of rainy days, तो जैसे जैसे इक्वेटर से इधर आएँगे तो रेनी डे, रेनी डे भी कम होते जाएगा और अमाउंट ऑफ रेनफॉल भी। This affect the life cycle of vegetation. अब वहाँ कौन-कौन सा वनस्पति मिलता है अगर देखो तो ये मैप में ऐसे टाइप्स करके नहीं दिया है, लेकिन यहाँ देख करके समझ जाओगे कि Brazil में किस सब टाइप का है। इक्वेटोरियल फॉरेस्ट, विषुवतीय प्रदेश, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। ट्रॉपिकल क्या हो जाता है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जैसा होता है, तो वो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, उष्ण घास वाले प्रदेश। स्वैम्पी लैंड, हिंदी में दलदल बोलते हैं, यहाँ पेंटानल है तो यहाँ पर स्वैम्पी लैंड। हॉट डेसिडुअस फॉरेस्ट, तो ये कलर से पता चलेगा कि कौन सा जगह, अब ये कौन सा जगह है। ड्राउट क्वाड्रिलेटरल, जहाँ बहुत गर्मी रहता है, सूखा रहता है, बारिश नहीं रहता है। थॉर्नी श्रब्स भी वहीं रहेगा, देखो ड्राउट क्वाड्रिलेटरल में। टेम्परेट ग्रासलैंड, तो टेम्परेट ग्रासलैंड जहाँ पर शीत, थोड़ा ठंडी और गर्मी दोनों रहता है, तो वो एरिया में।
तो हम लोग को अभी देखना है कि यहाँ कौन से वनस्पति प्लांट किस तरफ मिलता है और किस तरफ जानवर। तो पहले किसके बारे में? vegetation के बारे में। तो evergreen forest are found in the area where it rain out through the year. सालों भर बारिश जहाँ होता है, जहाँ बारिश कम होता है, in which receive rainfall only during certain season, तो the density of the vegetation, तो वहाँ पर वनस्पति की संख्या कम हो जाता है। वनस्पति समझा, पौधा। इंस्टीड ऑफ फॉरेस्ट, हर जगह फॉरेस्ट ही नहीं है, कहीं ग्रास है, घास का मैदान है, कहीं छोटे झाड़ है, शॉर्ट श्रब्स, थॉर्नी vegetation, कांटेदार वाला are found. Brazil has the largest number of vegetation species in the world, यानी दुनिया में विभिन्न तरह के जो प्लांट है वो कहाँ मिलता है? Brazil में। This includes evergreen vegetation, देखो यही what types में भी आ गया, evergreen vegetation, semi evergreen, arid etcetera. अब कहोगे कि सर एरिड क्या है? जो ड्राई है, सूखा जगह, शुष्क प्रदेश। वन फाइन ट्री लाइक, अब वहाँ का प्लांट कौन सा है? Pau Brazil, rubber, mahogany, rosewood and a variety of orchid, फलों के बाग। तो ये सब वहाँ पर प्लांट्स हुआ। Because of, अब ये क्वेश्चन मार्च 19 में देखो क्या पूछा, टेक्स्ट बुक में अंदर में क्वेश्चन नहीं है, लेकिन देखो इस पैसेज से, because of the evergreen rain forest, जहां पर रोज evergreen rain forest in Brazil, वहां पर है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट यानी सदाबहार वन है। There is a large amount of oxygen, पौधा ज़्यादा है तो ऑक्सीजन होगा ज़्यादा, that is release in the environment. This help to reduce carbon dioxide level. अब वनस्पति ज़्यादा होने से, प्लांट ज़्यादा होने से वहाँ पर ऑक्सीजन ज़्यादा है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड कम, चूँकि प्लांट क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड यूज कर लेता है। Therefore these rain forest are rightly called the lungs of the world. ये क्वेश्चन पूछा था कि give reason why it is called evergreen rain forest is called lungs of the world. 3 marks में गिव रीजन। तो यही हो गया, बस इतना ये बात हो गया वहाँ का vegetation. अब India का देखो, India का फॉरेस्ट ये सब हो गया, एवरग्रीन फॉरेस्ट, सदाबहार वन, डेसिडुअस पतझड़ वन जिसके पत्ते झड़ जाते, जानते हो पत्ते क्यों झड़ते हैं?
अगर पत्ता रहेगा गर्मी के टाइम में तो उसका एवोपरेशन ज़्यादा होगा, इसलिए गर्मी में क्या होता है, इस जहाँ पर गर्मी ज़्यादा रहता है वहाँ के पौधे क्या करेंगे, अपने पत्ते साल में एक बार गिरा देते हैं ताकि उसके प्लांट का पानी बचा रहे, एवोपरेट नहीं करे, वाष्पीकरण नहीं हो। Evergreen forest, deciduous forest, thorny shrubs, कांटेदार वाला पौधा, हिमालयन फॉरेस्ट, कोस्टल फॉरेस्ट। कौन चीज़ देखा जो उसको नहीं था, तो हिमालयन नहीं था, क्योंकि हिमालयन फॉरेस्ट हिमालय में थी। एक कहीं क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सा ऐसा फॉरेस्ट है जो Brazil में नहीं है और इंडिया में है, और कौन सा फॉरेस्ट है जो दोनों जगह है। तो ये सब फॉरेस्ट तो सब दोनों जगह देखा है, एवरग्रीन, डेसिडुअस। चलिए तब इंडिया का पढ़ लेते हैं। Which forest are found in western snow capped. तो वेस्टर्न कौन है, ये वेस्टर्न पार्ट है। तो वेस्टर्न स्नो कैप्ड जहाँ पर बर्फ है तो वहाँ पर कौन सा फॉरेस्ट रहेगा स्नो कैप्ड में, तो क्या है, evergreen forest. On which coast do you mainly find the coastal vegetation. Eastern coast में क्या रहता है, इस ज़्यादा coast do you mainly find the coastal vegetation, तो इसमें है। उसके बाद कौन से, देखो ये कोस्टल है ना, तो यहाँ पर ये कोस्टल का कलर है, तो ये कोस्टल vegetation इसको है, यहाँ भी देखो वो कलर है। Where do you find thorny and shrub, ये कहाँ मिलेगा, थॉर्नी और श्रब वाला किस तरफ मिलेगा, राजस्थान साइड में। चलिए तो अब इंडिया का पढ़ लेते हैं। Following types of forest are found in India. In regions which receive, India में बारिश ज़्यादा होता है, 2000 मिलीमीटर से ज़्यादा जहाँ होता है वहाँ क्या मिलेगा, सदाबहार वन, एवरग्रीन फॉरेस्ट। अब एवरग्रीन फॉरेस्ट जो होगा उसके पत्ते, the leaves of the trees in this forest are broad, चौड़ा होगा और हरा होगा, चौड़ा चौड़ा पत्ता रहेगा और क्या रहेगा, चौड़ा रहेगा और ग्रीन कलर ज़्यादा रहेगा। जहाँ पर इतना बारिश होता है, यानी एवरग्रीन फॉरेस्ट का कैरेक्टरिस्टिक्स भी हो गया। The tree have hard wood, इसका लकड़ी कड़क रहेगा, हैवी भारी रहेगा एंड ड्यूरेबल। देखो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया कि एवरग्रीन फॉरेस्ट का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हुआ। अब प्लांट सबका नाम, mahogany, rosewood, rubber. There are various types of creeper, जो क्रीपर ऐसा फैलने वाला रहता है। फाउंड here, तो वो क्रीपर हो गया, लताएं उसको कहते हैं, जो झाड़ सबको पकड़ पकड़ के बढ़ता है। Highest biodiversity is found in this forest. तो डिफरेंट टाइप्स का जो प्लांट है वो एवरग्रीन में मिलता है। इन रीजन रिसीविंग रेनफॉल, अब 1000 से 2000 वहाँ पर डेसिडुअस यानी पर्णपाती वन, जिसके पत्ते गिरते रहते हैं, साल में एक बार गिर जाता है। In dry season trees shed their leaves so that water is not lost due to evaporation, ताकि पानी उसका लॉस नहीं हो। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ के पौधा देखो, ये किसका वुड हुआ, ये किसका प्लांट हुआ, एवरग्रीन का, ये किसका, इंडिया का डेसिडुअस का, teak, bamboo, banyan, peepal.
Are the trees found in this area. क्या सब हो गया? टीक, टीक कहते हैं हिंदी में सागवान को, बम्बू बांस को बोलते हैं। बरगद का बनियान ट्री, पीपल जानते ही हो। रीजन दैट रिसीव्स, अब जो 500 से कम जहाँ पर बारिश होता है वहाँ पर ड्राई रहता है, summer experience dry summer, rainfall कम, ज़्यादा दिन तक यही रहता है। तो thorny and shrub type vegetation, यहाँ पर ऐसा फॉरेस्ट रहेगा या कहेंगे vegetation वनस्पति रहेगा। The leaves, इसका लीव कैसा रहेगा? स्मॉल। एवरग्रीन का क्या था? Broad in size. For example, अब यहाँ का catechu, acacia, khejri and varieties of cactus like aloe vera and aloe vera को घृत कुमारी भी बोला जाता है, एंड अगेव। तो ये झाड़ कहाँ का हुआ? डेसिडुअस का। ये कहाँ, सॉरी डेसिडुअस का ये हुआ, ये थॉर्नी एंड श्रब एरिया का, ये कहाँ का हुआ? एवरग्रीन का। तो ये सब दिमाग में सेट रखने का। कितना एवरग्रीन में बारिश रहता है? 2000 से ज़्यादा, 1000 से 2000 कहाँ पर रहेगा? जहाँ डेसिडुअस फॉरेस्ट कहाँ पाया जाएगा? इस जगह आप 500 से कम वाले में ये। अब जो दलदली एरिया है, in swampy area, estuaries and lagoon, इस एरिया में, वो कोस्टल एरिया में लेगून और एस्चुअरीज रहता है, जो समुद्र के अंदर ऐसे चला जाता है पानी, उसको एस्चुअरीज कहते हैं। समुद्र का पानी जो लैंड की तरफ घुस जाता है, तो दे आर कॉल. तो वहाँ क्या क्लाइमेट कैसा होता है, मिट्टी कैसा होता है? नमकीन रहता है, सेलाइन सॉइल, मॉइस्ट क्लाइमेट और कोस्टल टाइप, यानी हवा में मॉइस्चर रहता है, coastal type vegetation is found. तो ये चौथा हो गया। दे आर कॉल्ड मैनग्रोव या Sundarbans in India. The wood of this tree is oily. अब यहाँ का झाड़ कैसा होगा? तेलीय होगा, लाइट मतलब हल्का होगा, ड्यूरेबल टिकाऊ होगा। ठीक, ये कौन सा हो गया चौथा? चौथा को नाम क्या दिया? स्वाम्पी एरिया, दलदली एरिया का। अब बच गया अभी कौन सा? In Indian Himalayan three types of forest. कहता है हिमालय में की तरफ तीन तरह का जंगल है। To the altitude, according to the altitude, Himalaya का अलग अलग जगह अलग अलग हाइट है। In area located at the highest altitude seasonally flowering trees are found. तो वहाँ जो सीजन का फूल होता है वो, वो वाला झाड़ मिलता है। In region with medium altitude, जो मीडियम अल्टीट्यूड वाला है वहाँ कौन सा? कोनीफेरस, जिसका पत्ता नुकीला होता है ताकि बर्फ उस पर जमे नहीं, तो लाइक पाइन, देवदार, फर, फिर and foothills mix and at the, ये अब चौथा फुटहिल यानी पहाड़ के नीचे के एरिया में मिक्स्ड फॉरेस्ट आर फाउंड. हो गया तीन जगह अलग अलग अल्टीट्यूड के हिसाब से। तो जो ज़्यादा अल्टीट्यूड पर है वहाँ फ्लावरिंग प्लांट, जो उस मीडियम वाला है वहाँ कोनीफेरस, और जहाँ पर जो फुटहिल है वहाँ पर कहता है मिक्स्ड टाइप का मिलता है। This include both, वहाँ कहता है कोनिफेरस भी मिलता है, डेसिडुअस भी मिलता है, पर्णपाती भी और कोनिफेरस भी। The proportion of sal tree is higher, इस एरिया में सबसे ज़्यादा साल का झाड़ मिलता है। ये हो गया दोनों जगह का कौन चीज़, vegetation, वनस्पति। अब हम लोग यहाँ के जंगल, जंगली जीव के बारे में पढ़ेंगे, Wildlife. तो condor, anaconda, golden lion, tamarin, macaque etcetera, इसके बारे में बोला इन विच रीजन। ये सब मैं क्वेश्चन आंसर में तुम लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करूंगा। These animal found, फिर क्यों वहाँ पर ये एनिमल पाया जाता है, ये क्या दिया, फिर क्वेश्चन आंसर है। In which country do equatorial forest occupy greater area, तो इक्वेटोरियल कहाँ रहेगा, Brazil में ज़्यादा रहेगा, क्या कारण है, तो वहाँ पर इक्वेटर विषुवत रेखा, सॉरी, तो किस एरिया में इक्वेटोरियल फॉरेस्ट ज़्यादा मिलेगा, तो Brazil में। विच और वो रीजन है, ये क्वेश्चन आंसर में ये अब टू मार्क्स का हो जाएगा, चूंकि इसमें क्वेश्चन भी पूछ दिया, वन वर्ड का ही नहीं रह जाएगा। Which type of forest found in India are not found in Brazil, तो Himalayan forest. Which type of forest found in Brazil, चलिए ये सब क्वेश्चन आंसर में, नहीं तो टेक्स्ट वीडियो तुम लोग को बड़ा हो जाता है, फिर पढ़ते नहीं हो, इंटरेस्ट है। अब जंगली जानवर के बारे में कहाँ कहाँ, तो एक ग्रेटर वैरायटी is found, अभी कहाँ का पढ़ रहे हैं, Brazil का। Diversity is in wildlife, कहाँ ज़्यादा विभिन्नता विविधता देखने को मिलता है, तो Brazil में, क्योंकि जहाँ ज़्यादा वनस्पति है, फॉरेस्ट है, वहाँ तरह तरह का मिलेगा देखने को। एनी अदर कंट्री, तो वर्ल्ड में इसको प्लांट भी त-, कई तरह के हैं और यहाँ जानवर भी कई तरह के हैं, ये Brazil में ही। इन the swampy area, अब देखो स्वाम्पी एरिया कौन सा है, ये पेंटानल, तो वहाँ पर कौन सा है, anaconda. In Brazil guinea pigs, crocodile, alligators, monkeys, puma, leopard etcetera are found. Among the fish variety, तो ये हुआ जानवर का वैरायटी में। अब फिश में क्या दिया, मछली में, तो कहता है mainly sword fish are found in the sea, while pink dolphin and piranhas are found in the river. देखो ये पिंक डॉल्फिन कहाँ मिलता है, Brazil में, India का पिंक डॉल्फिन नहीं कहते हैं। तो पिरान हस आर फाउंड, ये दो जानवर, तो लेकिन ये किस में मिलता है, रिवर में। Condors which are huge in size, condor वहाँ का एक खास जानवर है, तो सबका फोटो सब है, दिखाता हूँ टेक्स्ट बुक के पीछे में है। And fly high in the sky, ये विशाल भी होता है, बड़ा भी होता है और आकाश में उड़ता भी है। वेरियस टाइप्स ऑफ पैरोट्स भी मिलता है, मकाउस, And flamingos are the major bird. तो कौन कौन चिड़िया मिलता है। मिलियंस ऑफ इंसेक्ट, ढेर तरह के कीटाणु वहाँ पर मिलते हैं। एज ए रिजल्ट इंसेक्ट किसमें जाता है, कौन से ग्रुप में, अगर साइंस में कहो तो आर्थ्रोपोडा। तो millions of insect varieties are also found here. As a result of this variety the wildlife of Brazil is very rich and diverse. अब एक चीज पूछा है और क्या कि क्या कारण है कि वहाँ इन्वायरमेंट को जो प्रॉब्लम हो रहा है तो वो क्या हो रहा है, वहाँ क्यों जानवर सब की कमी होते जा रहा है। Degradation of environmental help happening due to illegal, ये ड्यू अलग कर दो, टू अलग कर दो, illegal smuggling of wild animal, जानवर का क्या करता है, स्मगलिंग करता है, एक देश से दूसरे देश सप्लाई कर देता है, इससे वहाँ जानवर की कमी होते जा रहा है। स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, उसी को कहते हैं स्लैश एंड, मतलब जंगल को जला दो और उसमें खेती करो, तो उसको रोका बोला जाता है। तो एक जगह से दूसरे जगह खेती, अगर कुछ दिन यहाँ खेती किया कुछ दिन वहाँ किया, तो उसको हिंदी में स्थानांतरित खेती भी कहते हैं। तो स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, तो रोका। डिफॉरेस्टेशन, जंगल को कम करते जाना, पॉल्यूशन एटसेट्रा। तो Brazil is facing these problems today. ये सब क्वेश्चन आंसर में ऐसा पूछेगा कि क्या कारण है कि वहाँ पर ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। मेनी इंडेमिक स्पेसीज जो उस वहाँ पर का लोकल था are on the verge of getting extinct, खत्म होने पर बिकॉज ऑफ दिस इशू. ये क्वेश्चन, ये बात दिमाग में रहेगा कि डिग्रेडेशन हो रहा है इन्वायरमेंट का, क्या तो स्मगलिंग हो रहा है जानवर का, रोका खेती हो रहा है, जंगल कम होते जा रहा है, पॉल्यूशन बढ़ते जा रहा है। A survey done in 2006 has found that approximately 5831 square kilometre of land under forest in Brazil had already degraded. तो इसको क्या हो गया है, इतना जमीन को डिग्रेड हो गया है वहाँ का। अब वो कहाँ का पड़े, तो वहाँ का कौन सा पड़े, पेन जो जानवर सब था, एनाकोंडा, कोंडोर, ये सब अलग था जो इंडिया में नहीं था, मकाओ, मंकी था। अब हम लोग पढ़ रहे हैं इंडिया का Wildlife. So the following animals, अब ये एनिमल को दिखाना है इस आउटलाइन मैप में। तो ये क्वेश्चन आंसर में जब दूंगा, बंगाल टाइगर कहाँ मिलता है, यहाँ सुंदरबन है, यहाँ मिलता है, ठीक है। तो इसके बाद ये दूंगा मैं कभी क्वेश्चन आंसर में, व्हाट्सएप ग्रुप में, ये जितना भी क्वेश्चन आंसर सब दिखता है वो उसमें देंगे। अच्छे से क्वेश्चन आंसर सब याद करने का, जितना फर्स्ट अटेम्प्ट में ही ऐसा पढ़ने का कि सेकंड नहीं पढ़ना पड़े, वो रिवीजन होना चाहिए। तो ध्यान देने का, इंटरेस्ट जितना डालोगे अपने ब्रेन को जो कहोगे वही करेगा, इसलिए ध्यान देने का।
India is also a बहुत छोटा लेसन है। India is also a mega diverse country, यहाँ भी बहुत तरह के मिलते हैं, लेकिन वर्ल्ड में नंबर वन में नहीं है। Brazil है नंबर वन पे इसमें। There are many species of wildlife in India. Elephant जानते हो, ये कहाँ मिलता है? जहाँ हॉट एंड ह्यूमिड फॉरेस्ट है, जहाँ गर्मी है। तो केरला सब साइड में जानते हो कि वहाँ बहुत है, क्योंकि हॉट एंड ह्यूमिड फॉरेस्ट है वहाँ, तो वहाँ एलिफेंट है। वन हॉर्न रेनोसर्स, तो गेंडा कहते हैं इसको, एक सींग वाला गेंडा, तो ये कहाँ मिलता है? इंडिया में। आर फाउंड इन, तो इंडिया में स्वाम्पी एरिया में मिलता है, दलदली एरिया में, एंड मार्सी लैंड में। कहाँ पर ये? असम में। वाइल्ड एस, जंगली गधा, and camels are found in arid, जहाँ सूखा है, तो कहाँ होगा ये? राजस्थान में। Snow leopards and yaks are found on the snow capped region, जहाँ पर बर्फीला एरिया है वहाँ याक मिलता है, लेपर्ड, स्नो लेपर्ड मिलता है। हिमालयाज में मिला ये Indian bisons, deer, antelopes and monkeys are found in the peninsular region. Peninsular जानते हो ना, ये एरिया हो गया पेनिनसुलर रीजन। इसलिए रीजन समझोगे तो तुमको पता चलेगा कहाँ पर कौन चीज़ है। India is the only country in the world where both tiger and lions are found. मतलब वर्ल्ड में टाइगर भी किसी देश में हो और लायन भी हो, ये केवल इंडिया में ही है। टाइगर और देश में भी है, लेकिन टाइगर है तो लायन नहीं है, लायन है तो टाइगर, लेकिन इंडिया में ये दोनों जानवर है। Rivers, estuaries and coastal area. अब कोस्टल एरिया में क्या, तो क्या देखें, जहाँ हिमालयन एरिया में कौन सा है, डेजर्ट एरिया में कौन सा है, तो हम लोग देख रहे हैं कि इंडिया में जानवर किस तरह से कहाँ कहाँ है। तो अभी कहाँ कहाँ पर है, रिवर एरिया का, एस्चुअरीज, कोस्टल एरियाज का। Are homes of many turtles, crocodiles and gavial, यानी घड़ियाल। घड़ियाल जानते हो, तो ये मिलता है कहाँ? रिवर, एस्चुअरीज, कोस्टल एरिया में। The forest and wetland are the shelters of variety of birds. जहाँ वेटलैंड है और वो घर किसका और जंगल है, वहाँ बहुत तरह की चिड़िया भी है। तो अब इंडिया का चिड़िया में कौन आ गया? पीकॉक, इंडियन बस्टर्ड, किंगफिशर्स और pheasant, ducks, parakeets, crane and pigeons. All these species make it a land of unique habitat of wildlife. Many species of wildlife are on the verge, कहता है इंडिया में भी खत्म होने पर, क्यों? कारण पूछा, पोचिंग, पॉल्यूशन, अब कहोगे सर ये कौन सा हुआ? पैराकिट बगुला को कहते हैं जो मच्छी पकड़ता है। क्रेन्स सारस चिड़िया होती है। पिजन कबूतर। इंडियन बस्टर्ड चिड़ैया, किंगफिशर डिफरेंट इंडियन बस्टर्ड चिड़ैया, किंगफिशर्स ये हो गया तरह तरह का तोता, पिजेंट, तीतर, डक्स, किसको बोलते हैं डक्स? बतख को। चलिए, तो इंडिया में क्या कारण है कि यहाँ कम होते जा रहा है Wildlife, क्यों खत्म होने पर है? तो because of तो पोचिंग क्या हो गया? तस्करी करना, यहाँ से वहाँ सप्लाई, पॉल्यूशन प्रदूषण, रैपिडली ऑकरिंग डिफॉरेस्टेशन जंगल का खत्म करते जाना। और कौन ऐसा जानवर है जो खत्म का? चीता। The government of India has set up number of national park. इसको बचाने के लिए क्या किया है गवर्नमेंट? तो नेशनल पार्क बनाया, wildlife sanctuary, bird sanctuary, biosphere reserves और प्रोटेक्शन। इंडिया का कौन सा है? Tiger is the national animal of India. Number of tiger is decreasing day by day. दिनों दिन क्या हो रहा है? टाइगर की संख्या कम हो रहा है, बाघ की। Situation is similar to elephant, elephant की भी संख्या कम होते जा रहा है। तो कहता है इस पर इंफॉर्मेशन करो, जानो कि क्या बात है, सच प्लांट एंड एनिमल क्यों गायब हो रहा है। फाइंड अबाउट their habitat, उसके घर के बारे में, कहाँ वो रहता है, what should be. अब ये देखो कुछ प्लांट सबका नाम, ये देवदार, ये क्या है? पौ ब्रासील, पौ ब्रासील, इसी के नाम पर Brazil पड़ा नाम। ये क्या है? पाइन। ये क्या है? खेजड़ी, खेजड़ी। और देखो दिखा खेजड़ी, पाइन लंबा जैसा खेजड़ी। ये बबूल के झाड़ सब कांटेदार हो गया वो। ये डेजर्ट सूखा जगह पे, पौ ब्रासील, पौ ब्रासील, देवदार। और कहाँ पर है? यहाँ देखो गैंगेटिक डॉल्फिन, ये अपना इंडिया का ऐसा, तो वहाँ का कौन सा है? पिंक डॉल्फिन इन अमेजन। ये रबड़ का झाड़, ये एलोवेरा, इसी को घृत कुमारी भी कहते हैं, खैर का झाड़, नीलगिरी यूकेलिप्टस जिसको कहते हैं, महोगनी कैसा झाड़ दिख रहा है, golden lion tamarin, golden lion tamarin, condor यहाँ के वो पक्षी है जो उड़ता है हाई, विशाल देखने में बड़ा भी है, सेंचुरी प्लांट, नीलगिरी ताहर, ताहिर होगा, T A H E R, great Indian bustard, One horned rhino, okay, aloe vera. तो अभी ये सब जो क्वेश्चन आंसर है ये आप लोग को इसका बाद में देता हूँ। तो ये सारा तो ऑब्जेक्टिव ही है। देखो क्या पूछा, forest type of Brazil, thorny bushes type vegetation, thorny bush type of vegetation, evergreen forest, तो ऑड वन खोजना है, तो ये वहाँ नहीं है, हिमालयन नहीं है, थॉर्नी बुश है, एवरग्रीन है, डेसिडुअस भी है, लेकिन हिमालयन फॉरेस्ट नहीं है, तो इसलिए वो आंसर हो गया। With reference to India, India में इक्वेटोरियल फॉरेस्ट नहीं है, बाकी ये तीनों है। With reference to fauna of Brazil, the lion वहाँ नहीं है। With reference to flora of India, तो इंडिया में ऑर्किड नहीं, ये देवदार है, अंजन है, बनियान है, ये मैचिंग है, कहाँ कौन सा है, तो ये सब बाद में। ऑल द बेस्ट, ध्यान से पढ़िएगा। 25 मिनट 26 मिनट का वीडियो अगर आप लोग अच्छे से शांति से नहीं देखेंगे बच्चे लोग, तो कैसे पढ़ाई लिखाई होगा। आप लोग अपने तकदीर को अपने से बर्बाद मत कीजिएगा। मुझे भी पढ़ाने का मन नहीं करता है, तुमको भी पढ़ने का मन नहीं करता होगा, लेकिन फ्यूचर लाइफ कैसे चलेगा। मोबाइल हाथ में मिला है, ये नहीं कि पढ़े नहीं। ऑल द बेस्ट, ध्यान देना।